इकतीस दिसंबर की रात नए साल का वेलकम करने के लिए चाहे आप सिंगल हैं, फैमिली हैं या कपल हैं, न्यू फैमिली फगुन रेस्टोरेंट पर अभी संपर्क करें। मध्य प्रदेश के अपर जिला दंडाधिकारी खंडवा आर के के आर बड़ोले ने खंडवा जिले में कानून व्यवस्था बेहतर बनाने के लिए जो आदेश पारित किया है, उसका पालन साइबर कैफे और जिनके घर में किराएदार रहते हैं उन्हें सोशल मीडिया जो भी यूज़ करते हैं उन्हें करना पड़ेगा। उसका उल्लंघन करना क्राइम माना जाएगा और उसके तहत पुलिस अगर कोई इन चीज़ों का उल्लंघन करता है तो अपने अपने थाना क्षेत्र में अपराध दर्ज करेंगी। दरअसल आपको बता दें कि चाहे साइबर कैफ़े वाले हों, चाहे आपका सोशल मीडिया यूज़र हो, सभी को इसका पालन करना होगा। पहला आदेश आपको बता देते हैं, अपर जिला दंडाधिकारी के आर बड़ोले ने जिले में कानून व्यवस्था को बन, बेहतर बनाने के लिए दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 144 के तहत ये आदेश जारी किया है। इसमें जो भी साइबर कैफ़े वाले हैं उन सबको ये आदेश का पालन करना पड़ेगा, जिसमें जो बिंदु हैं उनमें सीसीटीवी कैमरे कम से कम एक महीने तक की रिकॉर्डिंग उसमें रखना मैंडेटरी है, यानी अनिवार्य है। इसकी जिम्मेदारी साइबर कैफ़े संचालक की होगी। साइबर कैफ़े में कार्यरत कर्मचारियों का पूरा डाटा उनके पास रहना चाहिए। कौन कौन साइबर कैफ़े यूज़ कर रहा है, क्या कर रहा है, ये सब चीज़ें जो हैं साइबर कैफ़े वाले को मेंटेन करनी पड़ेंगी। इसके अलावा जो भी साइबर कैफ़े वाला है उसको अपने यहाँ के जितने कस्टमर हैं उन सब का डॉक्यूमेंट जमा कराना पड़ेगा। वैध लाइसेंस की प्रति भी उसे थाने में जमा करानी पड़ेगी जो भी साइबर कैफ़े संचालक है। सभी कंप्यूटर सिस्टम पर पॉन साइट फिल्टर अनिवार्य रूप से लगाना होगा, कोई भी युवा आके पॉन साइट ना देख पाए। और जितने भी इस कंप्यूटर साइट कंप्यूटर यूज़ करने वाले लोग रहेंगे उनकी एंट्री रजिस्टर्ड में होनी चाहिए। बिना आईडी प्रूफ के कंप्यूटर संचालक की अनुमति किसी भी व्यक्ति को नहीं दी जा सकती, ऐसा आदेश दिया गया है। इसके अलावा सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट करने वालों को लेकर बहुत ही सख्त कार्रवाई की जाएगी, ऐसा आदेश में लिखा हुआ है। व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, इसके अलावा जितने भी अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं उन सबके सब पर साइबर सेल की टीम निगरानी रख रही है। और ऐसे पोस्ट खासकर जो धार्मिक भावनाएं भड़काते हों, इस तरह के मामलों में तो बहुत ज़्यादा सख्ती से कार्रवाई की जाएगी। अपर जिला दंडाधिकारी, जिसे अब सभी अपर कलेक्टर कहते हैं, उनके आदेश में ये स्पष्ट लिखा हुआ है कि इसका पालन जो है वो सख्ती से करना होगा, नहीं तो जो है बहुत ज़्यादा कठोर कार्रवाई की जाएगी। तत्काल प्रभाव से ये आदेश जो है वो लागू कर दिया गया है। और सभी नागरिकों से भी पुलिस प्रशासन ने अपील की है कि कृपया वह ध्यान रखें कि खासकर सांप्रदायिक समुदाय या कोई भी जातिगत इस तरह की पोस्ट ना करें जिससे किसी की धार्मिक भावनाएं आहत हो। व्हाट्सएप, फेसबुक और सोशल मीडिया पर कोई अगर ऐसा कमेंट भी करता है, इस तरह की पोस्ट करता है, तो उसकी जानकारी भी अपने नज़दीकी थाने को दे। सोशल मीडिया में जो व्हाट्सएप ग्रुप के एडमिन हैं वो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि उनके ग्रुप में कहीं ऐसी एक्टिविटी ना हो जो विधि विरुद्ध हो। इस तरह की बात सोशल मीडिया यूजर के लिए लिखी हुई है। ऐसे लोग जिनके घरों में लोग किराए पर रहते हैं, ऐसे होटल्स वाले, लॉज वाले जिनके यहाँ लोग आके रुकते हैं, इस केस में भी सख्त आदेश जारी किए गए हैं। 144 के तहत प्रतिबंधात्मक आदेश जारी कर जिला दंडाधिकारी के आर बड़ोले ने यह आदेश दिया है कि सभी होटल, लॉज, धर्मशाला के संचालकों को किसी भी व्यक्ति को ठहराने से पहले उसका प्रमाणिक पहचान पत्र लेना बहुत जरूरी है और उसे अनिवार्य किया गया है। ठहरने वाले व्यक्तियों का विवरण संबंधित थानों को उसी दिन दिया जाए। जारी आदेश के अनुसार प्रत्येक मकान मालिक को अपने नए किराएदार तथा घरेलू नौकरों के स्वामियों को अपने घरों एवं संस्थानों में नियुक्त नए नौकरों की जानकारी संबंधित थाने में आवश्यक रूप से देना है। आदेश का पालन न करने पर धारा 188 के तहत कार्रवाई की जाएगी, ऐसा भी आदेश में लिखा गया है। 31 दिसंबर की रात नए साल का वेलकम करने के लिए चाहे आप सिंगल हैं, फैमिली हैं या कपल हैं, न्यू फैमिली फगुन रेस्टोरेंट पर अभी संपर्क करें। Unlimited starter, unlimited mocktail, DJ के साथ फायरवर्क्स, केक कटिंग, ऐसी बहुत सी फैसिलिटी और बच्चों के लिए भी बहुत कुछ खास। दिए गए नंबर पर अभी संपर्क करके बुकिंग करें।